नमस्कार नहीं, welcome you to study I Q. मैं हूं प्रशांत धवन। नाउ यहाँ पे आप देख पाएंगे इंडिया ने एक ट्रैवल एडवाइजरी जारी करी है और ये कहा है कि IRAN और इसराइल इन दोनों कंट्रीज में आप अवॉइड करिए जाना, स्थिति यहाँ पर बहुत ही जल्द खराब हो सकती है। यहाँ पे आप देख पाओगे डायरेक्टली ट्रैवल एडवाइजरी इशू करी गई है, do not travel to Iran and Israel. Tensions लगातार यहाँ पर बढ़ रही है, हमें पता नहीं कि सिनेरियो क्या सामने आएगा, कौन किसको अटैक करेगा, कहाँ डैमेज होगा। और इंडिया अकेला देश नहीं है ये ट्रैवल एडवाइजरी इशू करने वाला। U S A, Germany, France, U K, India, Russia, Norway, ये सारे जो कंट्रीज हैं, सातों कंट्रीज ये ट्रैवल एडवाइजरी इशू कर चुके हैं। रशिया की जो एडवाइजरी है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। रशिया कह रहा है कि ना सिर्फ IRAN और इसराइल, पूरे मिडल ईस्ट में ही कुछ समय के लिए मत जाओ, हालत बहुत ज़्यादा यहाँ पर ख़राब हो सकती है। और अगेन देखो, पूरा जो मिडल ईस्ट है यहाँ पर ना सिर्फ इसराइल और Iran, Syria, Iraq, Saudi Arabia, Turkey, Egypt, बहुत सारे कंट्रीज आते हैं। कई मैप्स हैं वहाँ पे आपको मिडल ईस्ट में अफगानिस्तान, पाकिस्तान को भी दिखाया जाएगा। और अगर आप पूछ रहे हैं कि रशिया को ऐसा क्या पता है जो बाकियों को नहीं पता कि पूरे मिडल ईस्ट में ट्रैवल करने से मना कर रहे हैं, देखो तो रशिया का सरकारी मीडिया जो है रशिया टुडे, इन्होंने इस पर ट्वीट करी है रिसेंटली। ये कह रहे हैं कि huge Iranian counter strike expected within hours, ये तो कहा है यू एस ए ने। और नीचे ये आगे खुद ऐड करते हैं कि hundreds of drones, dozens of missiles, दर्जनों मिसाइल्स ड्रोन से अटैक हो सकता है इसराइल पर। ये कह रहे हैं could rain down on Israel over the weekend. Now जो ये सारे इनपुट्स हैं ये अमेरिकन इंटेलिजेंस से आए हैं, मगर रशिया का क्लियरली यहाँ पर ये मानना है कि स्थिति और भी ज़्यादा खराब हो सकती है, पूरे मिडल ईस्ट में इसका इंपैक्ट आ सकता है, क्योंकि जैसे ही IRAN इसराइल पे अटैक कर देगा, इसराइल उसके रिस्पॉन्स में ना सिर्फ IRAN, डेफिनेटली लेबनान को भी अटैक करेगा। ये लोग गाजा में अपनी कार्रवाई और तेज कर देंगे। कोई बड़ी बात नहीं है कि सीरिया भी कहे अचानक से कि बस बहुत हो गया, इसराइल साल में तीन चार बार हमको बॉम्ब करके चला जाता है, हम यहाँ पे इसराइल पे अटैक करेंगे, सडनली पूरा मिडल ईस्ट एक्टिवेट हो सकता है। याद रखिएगा सीरिया में रशियन मिलिट्री भी डिप्लॉयड है गोलन हाइट्स के बहुत ज़्यादा करीब, ये कई लोगों को पता नहीं है। यहाँ पे आप देख पाओगे इसराइल का ही न्यूज़ आउटलेट है, ये कह रहा है अ मैसेज टू इसराइल। क्या रशिया इसराइल को एक मैसेज भेज रहा है, क्योंकि इन्होंने एक वीडियो भी इस पर पोस्ट करी है। रशिया ने डिप्लॉय कर दिए हैं ज़्यादा सोल्जर्स सीरिया की गोलन हाइट्स में। अभी जो ये वीडियो है ये दिखाने से पहले आपको पहले दिखा देता हूँ मैप में कि गोलन हाइट्स है कहाँ पर। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है इसराइल। Now Israel और सीरिया, ये सीरिया है, ये इसराइल यहाँ पे है, और ये जो एरिया है ना इसको हम कहते हैं गोलन हाइट्स। इसके करीब रशिया ने अपनी जो आर्मी है ये डिप्लॉय कर रखी है, और इसराइल तो ऑफकोर्स गोलन हाइट्स का जो बहुत सारा हिस्सा है ये भी कब्जा कर बैठा है। Now as an Indian अगर आप मुझसे पूछें, जो इंडिया वोट करता है यू एन में, हम लोग गोलन हाइट्स को इसराइल का पार्ट नहीं मानते, इसराइल गलत तरीके से ये एरिया कब्जा कर बैठा है। इंडिया भी काफ़ी बार इसके विरोध में वोट कर चुका है यू एन में और जगह भी। और रशिया सिंस सीरिया का एक बहुत ही बड़ा सपोर्टर है, रशिया के नेवल बेसेस भी हैं सीरिया में, तो गोलन हाइट्स की प्रोटेक्शन के लिए रशियन सोल्जर्स डिप्लॉयड हो चुके हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो वीडियो है ये रिसेंटली रशिया की सरकार ने करी है रिलीज। ये सामने गोलन हाइट्स है, ये रशिया की फोर्सेज जा रही है यहाँ पर। इनका ये तीसरा बेस है बड़ा। ये देख के बहुत अजीब लगता है मुझे, मतलब रशियन फ्लैग ये लहरा रहे हैं, रशिया का नेशनल एंथम गोलन हाइट्स में, इतने हजारों किलोमीटर दूर। I mean American खूब करते हैं उनके मिलिट्री बेसेस दुनिया भर में है, मगर रशिया के जो ओवरसीज मिलिट्री बेसेस हैं उनकी वीडियो बहुत कम सामने आती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रशियन मिलिट्री डिप्लॉयड है इन गोलन हाइट्स। अब आप एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछोगे, एक बात बताओ, रशिया जो यूक्रेन वॉर में उलझा हुआ है, ये इसराइल के पास बॉर्डर में जो सोल्जर्स हैं वहां पे कैसे डिप्लॉय कर रहे हैं, इनके पास इतनी पावर बची है? देखो यही ग्रेट नेशंस जो है ना उनकी खासियत होती है। रशियंस ओवरऑल बहुत ज़्यादा रेजिलिएंट लोग हैं। याद रखिएगा वर्ल्ड वॉर टू में हिटलर को यू एस ए ने हराने में मेन भूमिका नहीं निभाई थी, मेन जो हिटलर को सबसे ज़्यादा चोट मारी थी वो रशियंस ने मारी थी, यू एस एस आर ने मारी थी। और इस केस में भी हम देख रहे हैं कि इवन दो यूक्रेन वॉर की वजह से रशिया को काफ़ी नुकसान हुआ, इनकी इकोनॉमी को काफ़ी नुकसान हुआ, इनके बहुत सारे सोल्जर्स मारे गए, मगर इन्होंने रिसेंट रिक्रूटमेंट करके अपनी जो आर्मी है ये यूक्रेन वॉर से पहले के टाइम से आप अगर कंपेयर करोगे तो पंद्रह परसेंट और बड़ी कर दी है। मतलब कि रशियन बेयर, रशियन भालू इस वक्त अब और ज़्यादा ताकतवर हो चुका है। इनके पास इतनी मिलिट्री है कि थोड़ी बहुत ये यहाँ पर सीरिया के सपोर्ट में इसराइल के अगेंस्ट डिप्लॉय कर दे और साथ ही साथ यूक्रेन का भी जो एरिया है ये भी धीरे धीरे कब्जाते रहे। This is the power of Russian Federation. तो आप कह सकते हैं कि एक बार को ना बस चिंगारी चाहिए इस रीजन में और इस पूरे रीजन में बड़ी आग लग सकती है। नाउ ये चिंगारी कौन लगाएगा? अमेरिकन्स, रशियंस, इजरायली लोग, अरब्स, पता नहीं। बट इंडिया ने एज इंडियंस, देखो हमारा अभी के लिए मेन स्टेक पे क्या है, हम चाहते हैं कि हमारे जो नागरिक हैं ये सेफ रहे, और इसलिए जो ट्रैवल एडवाइजरी है आप पढ़ोगे उस पर साफ साफ लिखा है, in view of the prevailing situation in the region all Indians are advised not to travel to Iran और Israel टिल फर्दर नोटिस। अब देखो यहाँ पे ना मुझे एक प्रॉब्लम है, अभी जो इंडियन वर्कर्स हैं वो तो जा रहे हैं इसराइल में काम करने के लिए, उनका क्या होगा? उनके बारे में कुछ क्लैरिफिकेशन आई नहीं है। आपको पता होगा मैंने उस पर वीडियो भी बनाई थी कि इंडियन वर्कर्स, जो पहला बैच है इंडियन वर्कर्स का, ये जा रहे हैं इसराइल में, तो I am kind of worried about them, पता नहीं उनका क्या होगा। खैर आगे आप अगर देखोगे लिखा है, all those who are currently residing in Iran और Israel are requested to get in touch with the Indian embassy. ये बहुत ही सीरियस लाइन है कि अगर आप इसराइल और IRAN में हो ना इंडियन एम्बेसी से जाकर टच में रहो। और साथ में लास्ट लाइन देखो ये है, they are requested to observe utmost precautions about their safety and restrict movements to the minimum. ज़्यादा घूमो मत, ज़्यादा बाहर मत निकलो, मिनिमम अगर मान लो बस ग्रोसरीज परचेज करने के लिए जाना ही है बाहर तो बाहर निकलो, बाकी इंडोर्स रहो। सिचुएशन देखिए जेन्युइनली काफ़ी चिंताजनक है। आ, मुझे पता नहीं कि आने वाले पैंतालीस घंटों में, चालीस घंटों में, पच्चीस घंटों में क्या होगा, क्योंकि इन दी एंड IRAN को यहाँ पे डिसाइड करना है कि ये क्या इसराइल को अटैक करके एक ज़्यादा बड़ी कॉन्फ्लिक्ट खड़ी कर देंगे या फिर एक टाइम पे आकर ये मैच्योरिटी दिखाएंगे और कहेंगे कि an eye for an eye makes the world blind. Gandhi ji ने तो यही कहा था कि कोई आपको थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर लो, वापस थप्पड़ मत मारो, क्योंकि एक दूसरे की अगर आँख सबने निकालनी स्टार्ट कर दी तो पूरी दुनिया अंधी हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ ऐसे टाइम में लोग महात्मा गांधी से सीखेंगे और सिचुएशन कंट्रोल में आएगी। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा कि आज के समय sea dome air defence system बहुत ही ज़्यादा News में है, आयरन डोम नहीं, सी डोम। आपको बताना है कि sea dome air defence system ये किस कंट्री ने डेवलप किया है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, इसराइल, रशिया, चाइना या फिर नॉर्थ कोरिया। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq की सेल स्टार्ट हो चुकी है। आज बारह तारीख है, बारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक ये सेल रहेगी एक्टिव और इस सेल के बीच में आपको यूपीएससी कोर्सेज में हैवी डिस्काउंट मिलता है ऑफ studyiq. तो आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको ये लिंक मिलेगा, इस लिंक पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो studyiq की जो ऐप है ये आप कर सकते हैं download, it will be easier for you. और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का यूपीएससी कोर्स। बट जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, do not pay this price. Simply यहाँ पे आप अगर कोड डालोगे पी डी टेन तो आपको मिलेगा एक massive seven thousand one twenty five rupees का डिस्काउंट। और इस कोर्स में देखिए आपको लाइव क्लासेस मिलेगी। आपने ये कोर्स लेने के बाद प्रीलिम्स क्लियर कर दिया तो मेंस एग्जाम के लिए आपको दिल्ली बुलाया जाएगा studyiq द्वारा। आप दिल्ली में बैठ के पढ़ेंगे और फिर इंटरव्यू तक studyiq आपका साथ देगा। इसलिए इस कोर्स को कहा जाता है P two I course. So use the code P D ten and save money. और इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.